कोलकाता में ट्रेनी डॉक्टर के रेप मर्डर केस की आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई और इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता पुलिस और सरकार को जमकर फटकार लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान कहा, अस्पताल में गंभीर अपराध हुआ और ऐसे में एफ I R दर्ज करने में देरी क्यों की गई। साथ ही कोर्ट ने पीड़िता की पहचान और फोटो उजागर करने वालों को भी लताड़ा है। साथ ही डॉक्टर्स की सुरक्षा के लिए नेशनल टास्क फोर्स के गठन की भी बात कही गई है। सुप्रीम कोर्ट ने आज कई अहम पहलुओं का जिक्र किया और कड़ी टिप्पणी की है Kolkata rape and murder case को लेकर। अदालत ने एक तरफ कोलकाता सरकार को फटकारा है, दूसरी तरफ प्रशासन को और साथ ही साथ मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल को भी, पूर्व प्रिंसिपल, उनसे भी सीधे सीधे सवाल किया गया है।
आज कोर्ट जो है काफी सख्त लहजे में कई सवाल आज कोर्ट के सामने रखे, जिसमें कि प्रमुख तौर पर पूछा गया क्या इस मामले में एफ I R सही वक्त पे हुआ या नहीं। हालांकि इस मामले पर याचिकाकर्ता के द्वारा बताया गया कि जो पहली एफ I R हुई थी उस मामले में उनको गलत जानकारी दी गई थी और बताया गया था कि ये सुसाइड का मामला है, जो पीड़िता है वो आत्महत्या कर ली है। इसके साथ ही इस मामले पर जिस तरह से कानून व्यवस्था अस्पताल के अंदर में तकरीबन सात हजार से लोग पहुंचे थे, इस मामले को भी लेकर आज कोर्ट के द्वारा सवाल पूछा गया कि अस्पताल के अंदर में तोड़फोड़ कैसे हुई, इतने लोग कैसे पहुंचे गए, क्या वहां पे कानून व्यवस्था नहीं थी। और जिस तरह से ये घटना हुई है, ये मामला जो है डॉक्टरों की सुरक्षा व्यवस्था का नहीं है, सिर्फ ये मामला कोलकाता का नहीं है बल्कि देश के डॉक्टरों की सुरक्षा व्यवस्था का मसला है, क्योंकि डॉक्टर जो होते हैं वो चौबीस घंटे काम करते हैं और ये इस तरह की जो घटना है वो देश को झकझोर दिया है, जिसकी वजह से कोर्ट को स्वतः संज्ञान लेना पड़ा। और जिस तरह से इस मामले पर कोर्ट के द्वारा दस लोगों की जो टीम गठित करने का एक ऑर्डर दिया गया है, निर्देश दिया गया है और इसके साथ ही इस मामले पर अगली सुनवाई की तारीख बाईस अगस्त मुकर्रर की गई है। और इस बाईस अगस्त की बात करें तो बाईस अगस्त को इस मामले की जो तफ्तीश करने वाली जो जांच एजेंसी है सी बी आई, उसको भी कहा गया है कि वो इस मामले में अब तक हुई जांच पर एक स्टेटस रिपोर्ट दे और कोर्ट को बताए कि अब तक इस मामले पर तफ्तीश के दौरान में क्या क्या जानकारी मिली है, किस तरह के सबूत इकट्ठा किए गए हैं।